हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं एग्रीकल्चर डोमेन की syllabus के बारे में और किस तरह के क्वेश्चंस जो है कौन से चैप्टर से पूछे जाते थे CUET 2023 और 22 में किस तरह की क्या है आपकी paper pattern रही है, इन सब चीजों के बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हूं। मैं आप सभी के agriculture mentor and course counsellor Sitesh sir स्वागत करता हूं आप सभी को इस वीडियो में। इस वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा, काफी हेल्पफुल रहने वाला है। शुरुआत करते हैं हम लोग पहले कि CUET 2023 की जो एग्रीकल्चर डोमेन की सब्जेक्ट का एग्जाम हुआ था वो आपके मल्टीपल स्लॉट्स में डिफरेंट शिफ्ट में हुए थे। तो उनमें से हम लोगों ने कुछ शिफ्ट्स के क्वेश्चंस को एनालाइज करने के बाद कौन से चैप्टर से क्या क्वेश्चन पूछा गया था, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए थे, उसको हमने एनालिसिस करने के बाद जो है यहाँ पे हमने CUET 2023 का एग्रीकल्चर डोमेन की जो पेपर हुआ था उसको हमने चैप्टर वाइज या टॉपिक वाइज कह लीजिए हमने यहाँ पे सेग्रीगेट कर दिया है। अगर सबसे पहले हम लोग अगर देखेंगे यहाँ पे चैप्टर वाइज में तो शिफ्ट वन में आपके तीन अलग अलग डेट्स पे एग्जाम हुए थे, 26 तारीख, 27 तारीख और 30 तारीख को। और शिफ्ट टू में आपका अलग अलग पांच सत्ताईस तारीख को और आपके जो है 7 जून को जो आपका पेपर हुआ था। इन सारे पांच अलग अलग डिफरेंट सेट्स ऑफ पेपर की एनालिसिस के बाद हम लोग इस कंक्लूजन पे पहुंचे कि कौन कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछ रहे हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं एग्रोमेट्रोलॉजी से अगर देखोगे तो दो क्वेश्चन आपका पूछा गया था 26 तारीख को, दो क्वेश्चन 27 तारीख को, दो क्वेश्चन आपका 30 तारीख को, एक क्वेश्चन आपका 27 मई को और एक आपका क्वेश्चन जो है ये आपका 7 जुलाई जून को पूछा गया था, दो क्वेश्चन। इस तरह से आपके सेल बायोलॉजी से एक एक क्वेश्चन जो आपके तीन सेट्स में डिफरेंट शिफ्ट वन वाले में पूछे गए थे। इसी तरीके से अगर जेनेटिक्स की बात करोगे तो यहाँ पे नाइन क्वेश्चंस जो आपके पूछे गए थे 26 मई को, तीन क्वेश्चंस आपके 27 मई के पेपर में, तीन क्वेश्चन आपके 30 मई को, एक क्वेश्चन आपके 27 मई के शिफ्ट टू के पेपर में और 7 जून को जो आपका छह क्वेश्चंस पूछे गए थे। इसी तरीके से बायोटेक्नोलॉजी से जो है आपकी एक क्वेश्चन पूछा गया था 30 मई के शिफ्ट वन के पेपर में, तो दूसरा एक एक क्वेश्चन और पूछा गया था आपका शिफ्ट टू के 27 मई के पेपर में। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे माइक्रोबायोलॉजी और बायोकेमिस्ट्री से, तो इससे आप देखोगे चार क्वेश्चन 25 मई को, उसके 26 मई को, उसके बाद आपका छह क्वेश्चन 27 मई को, 30 मई को आपके दो क्वेश्चन पूछे गए थे, 27 मई को आपको सेकेंड शिफ्ट में छह क्वेश्चंस और आपके जो है शिफ्ट टू में आपके तीन क्वेश्चंस पूछे गए थे आपके 7 जून को। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे सॉइल साइंस में नौ क्वेश्चंस, तीन क्वेश्चंस आपके 27 मई को पूछा गया था, आठ क्वेश्चन 30 जून को, 30 मई को, उसके बाद सत्ताईस सात सत्ताईस मई को चार क्वेश्चंस और तीन क्वेश्चंस जो आपके यहाँ पे 7 जून को पूछे गए थे। इसी तरीके से एग्रोनॉमी से छह क्वेश्चन, चौदह क्वेश्चन, पांच क्वेश्चन, छह क्वेश्चन, ग्यारह क्वेश्चन करके पूछा गया था। हॉर्टिकल्चर से सेवन, नाइन, थर्टीन, एटीन और ट्वेल्व क्वेश्चन। इस तरीके से आपको पूरा पैटर्न वाइज अगर समझने के बाद मूलतः यह समझ में आ रहा है कि ज्यादातर क्वेश्चंस जो है बच्चों आपके कोर एग्रीकल्चर वाले जो सब्जेक्ट्स है जैसे agronomy, horticulture, soil science, animal husbandry, ये चार ऑप्शंस जो चार जो यूनिट हैं इनसे सबसे अधिक से अधिक क्वेश्चंस पूछे गए थे। ठीक है, अब हम लोग दूसरा बात करेंगे बच्चों आपके साथ कि syllabus क्या रही थी। तो syllabus 2024 के लिए जो आपका syllabus होने वाला है उसमें आपके चार अलग अलग इंपॉर्टेंट यूनिट्स जो है हैं। तो सबसे पहले देखते हैं पहली यूनिट में आपको किन किन चीजों पे ध्यान देनी पड़ेगी। तो पहला यूनिट है बच्चों agrometeorology, genetics and plant breeding, biotechnology and microbiology. इसमें आपको जो है देखना होगा पूरा एग्रोमेट्रोलॉजी क्या होती है, उसके बाद इसके एलिमेंट्स ऑफ वेदर क्या है, rainfall, temperature, humidity, wind velocity, sunshine, weather forecasting, climate change in relation to crop production. इस तरह के ये सारे चीजों को आप एग्रोमेट्रोलॉजी यूनिट में कवर करेंगे। इसके बाद आपके इसी यूनिट के सब पार्ट जो दूसरा हुआ है जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग, जिसको cell and structure, organisation of genetic material, cell division, mitosis, meiosis, their significance, Mendel law of inheritance, reason for success of Mendel, है ना, linkage in absence of linkage in Mendel's experiment, उसके बाद quantitative inheritance, continuous and discontinuous variation, monogenic and polygenic inheritance, role of genetics in plant breeding, self and cross pollinated plants, method of inbreeding, है ना। उसके बाद जो है क्रॉप प्रोडक्शन की ब्रीडिंग में अलग अलग जो कॉन्सेप्ट्स होते हैं, introduction, selection, hybridization, mutation, polyploidy, tissue and cell culture, ये इस तरह के पूरे तमाम चीजें जो यहाँ पे यूनिट में पढ़ना पड़ेगा। ये जो पूरी आपकी इंटायर यूनिट है, इसकी जो cell genetics and plant breeding है पूरी पूरी आपकी बायोलॉजी से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट आपका बायोटेक्नोलॉजी, प्लांट बायोटेक्नोलॉजी भी जो है आपकी यहाँ पे डेफिनेशन एंड स्कोप पढ़ना पड़ेगा क्रॉप प्रोडक्शन के एस्पेक्ट से, तो ये भी आपका पूरा पूरा जो है बायोलॉजी के पार्ट से आता है। उसके बाद अगर हम आगे देखेंगे syllabus में तो उसी यूनिट का जो दो और अलग अलग पार्ट है, एक है आपका बायोकेमिस्ट्री और दूसरा है आपका माइक्रोबायोलॉजी। बायोकेमिस्ट्री में हमें क्या पढ़ना होगा, पीएच एंड बफर के बारे में, फिर classification and nomenclature of carbohydrates कैसे करते हैं, प्रोटीन का नोमेनक्लेचर क्लासिफिकेशन, लिपिड का, विटामिन का, एंजाइम्स का, फिर ये सब टर्म्स किसने दिया, कब दिया, कैसे दिया, है ना, ये सारी चीजों को हमें जानकारी लेनी पड़ेगी। उसके बाद नेक्स्ट जो यूनिट पार्ट है आपका माइक्रोबायोलॉजी, उसमें हमें देखना होगा कि माइक्रोबियल सेल स्ट्रक्चर कैसा होता है, प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल्स के बारे में पढ़नी होगी, फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ना होगा जिसमें algae, bacteria, fungi, actinomycetes, protozoa, viruses, इन सब के बारे में पढ़ना होगा। इतना ही नहीं, रोल ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या होती है आपकी रेस्पिरेशन में, फर्मेंटेशन में और ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोजिशन में, इन सब चीजों को भी मुख्य रूप से बुदागत रूप में हमें इन सब चीजों को पढ़ना पड़ेगा। तो ये आपका पूरा पूरा यूनिट वन का syllabus हमने बताया। इसी तरीके से यूनिट टू में जो है बच्चों हम लोग को पढ़ना होगा आपका लाइव स्टॉक प्रोडक्शन। इसके भी दो अलग अलग पार्ट में हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, एक आपका स्कोप इंपॉर्टेंस केयर मैनेजमेंट और दूसरा आपका जो है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन वाला पार्ट रहेगा, ठीक है। अब इसमें स्कोप एंड इंपॉर्टेंस में हमें क्या देखना होगा देख लेते हैं। Importance of livestock in agriculture development, Bharat के एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के लिए, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लाइव स्टॉक का क्या रोल है, क्या उसके स्टेटिस्टिक्स है, क्या लाइव स्टॉक सेंसस है, इन सब चीजों को ध्यान देना होगा। फिर व्हाइट रिवोल्यूशन जो आपकी इंडिया में आया था, श्वेत क्रांति, उसके बारे में पढ़नी होगी।
इसके अलावा हमें important breeds of Indian exotic cow, buffalo, poultry, ये सब की ब्रीड्स के बारे में पढ़ना होगा। इसके अलावा जब नस्लों के बारे में आप पढ़ लोगे, उनकी केयर एंड मैनेजमेंट एस्पेक्ट में हमें उनकी हाउसिंग के बारे में पढ़नी होगी, उनकी फीडिंग राशन वगैरह के बारे में, उनकी हेल्थ केयर के बारे में, उनकी ब्रीडिंग एस्पेक्ट जो प्रेगनेंसी वगैरह सिम्टम्स, ये सारी चीजों को हमें यहाँ पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा डिजीज के बारे में पूरे डिटेल में, डिजीज का सिम्टम्स क्या है, डिजीज के पॉजिटिव एजेंट क्या है, डिजीज का ट्रीटमेंट क्या है और डिजीज को जो है कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इस तरह के तमाम चीजें हम लोग को यहाँ पे देखना होगा। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन पार्ट में हमें देखना होगा कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में, आपके male reproductive organ, female reproductive organs के बारे में समझना होगा। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की क्या टेक्निक है, किस तरह से जो है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन किया जाता है, इसके बारे में देखेंगे। उसके बाद इसकी रोल क्या है आपकी कैटल इंप्रूवमेंट प्रोग्राम में, और उसके बाद हम लोग को पढ़ना होगा डेयरी टेक्नोलॉजी वाली यूनिट, जिसमें हमें पढ़ना होगा यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट लाइव स्टॉक के जो प्रोडक्ट्स होते हैं मिल्क के, और मिल्क के प्रोडक्ट्स के कैसे मार्केटिंग होती है, कैसे स्टैंडर्डाइजेशन होता है, पैस्चराइजेशन होता है, होमोजिनाइजेशन होता है, इस तरह के तमाम चीजों को जो हम लोग को यहाँ पे पढ़ना होगा। इसके बाद देखेंगे यूनिट थ्री में, जो कि बेसिकली आपका एग्रोनॉमी और सॉइल साइंस पोर्शन को कवर करता है। यूनिट थ्री में हमें पहले पढ़ना होगा target and achievement of food grain production in India. क्या इंडिया की फूड ग्रेन प्रोडक्शन के स्टेटस है, क्या उसकी टारगेट है, क्या गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स है, पॉलिसीज है, इस तरह की चीजों को यहाँ पे इंक्लूड करेंगे। उसके बाद पढ़ना होगा हमें कि फ्यूचर में कैसे प्रोजेक्शंस रहे हैं, सस्टेनेबल क्रॉप प्रोडक्शन, कॉमर्शियलाइजेशन के बारे में पढ़ना होगा, उसकी स्कोप क्या है इंडिया में, क्यों जो है आप कॉमर्शियलाइज्ड एग्रीकल्चर का क्या स्कोप हो सकती है, इस तरह की चीजें। फिर हम लोग पढ़ेंगे इन एग्रोनॉमी की तरफ इंटर करने के बाद क्लासिफिकेशन ऑफ फूड क्रॉप्स, जो क्रॉप्स होते हैं फील्ड क्रॉप्स, उनको अलग अलग बेसिस पे cereal, pulses, oil seed, fibre, sugar, forage crops की तरह अलग अलग उनकी यूटिलिटी के हिसाब से उनको जो अलग अलग ग्रुप्स में सेग्रीगेट किया गया, तो इसके बारे में देखेंगे। इसके बाद हम लोग आएंगे अब सॉइल साइंस में, जहां पे हम लोग को पढ़ना होगा यहाँ पे अलग अलग सॉइल, सॉइल के पीएच के बारे में, फिर उसके बाद आपका सॉइल टेक्सचर, स्ट्रक्चर, अलग अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सॉइल की fertility, soil health, essential plant nutrient कौन कौन से होते हैं, कैसे उर्वरक पौधे में दिए जाते हैं, न्यूट्रिएंट के डिफिशियंसी सिम्टम्स के बारे में, कौन कौन सा सॉइल इंडिया में पाया जाता है, कौन कौन से सॉइल में किस तरह से उसको रिक्लेमेशन कर सकते हैं। उसके बाद जो ऑर्गेनिक मैटर का मैन्योर का क्लासिफिकेशन, कॉम्प्लेक्स केमिकल फर्टिलाइजर की क्लासिफिकेशन एंड एग्जांपल्स हमको ध्यान देना पड़ेगा। इसके अलावा इंटीग्रेटेड इरिगेशन एंड ड्रेनेज में हमें बेसिकली वाटर मैनेजमेंट की टाइप्स ऑफ इरिगेशन क्या है, ठीक है। उसके बाद जो है आप लोग को पढ़ना होगा यहाँ पे इरिगेशन के सोर्स क्या हो सकते हैं, कैसे इरिगेशन शेड्यूल किया जाता है, अलग अलग क्रॉप के क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरिगेशन क्या होते हैं, वाटर रिक्वायरमेंट क्या होती है अलग अलग क्रॉप का, और उसके साथ साथ वाटर शेड मैनेजमेंट। ये पूरा करने के बाद आपका वाटर मैनेजमेंट वाला पोर्शन आपका एग्रोनॉमी से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद पढ़ना होगा आपको वीड मैनेजमेंट, जहां हम बात करेंगे principles of weed control, methods of weed control, cultural, mechanical, chemical, biological and integrated weed management.
उसके बाद क्रॉप्स में बेसिकली एग्रोनॉमी का जो कोर जिस्ट कहते हैं, ये आपका लगभग काफी लंबा जाता है। ये सब चैप्टर्स जब आप क्लासेस में आओगे तो आप देखोगे ये सब चैप्टर्स काफी लंबे चैप्टर्स है, जिसमें आपको seed preparation, seed treatment, time of sowing, method of planting, है ना, किस तरह से फर्टिलाइजर एप्लीकेशन होता है, किस तरह से डिजीज पेस्ट मैनेजमेंट होती है, इस तरह का तमाम चीजें जो हम लोगों को कुछ क्रॉप्स के लिए पढ़ना होगा। राइस, व्हीट, मेज, उसके बाद sorghum, pearl millet, groundnut, mustard, pigeon pea, gram, sugar cane, cotton और बरसीम, यही सब क्रॉप्स बस आपके सीयूईटी के सिलेबस में दिए गए हैं। इन सब चीजों को हम लोग जो है डिटेल में पढ़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट और लास्ट यूनिट है आपका यूनिट फोर, यानी कि हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर में बेसिकली बच्चों आपको यहाँ पे फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और फ्लावर्स और पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी कह के चार अलग अलग सब यूनिट्स है इसके, जिसके में हम लोग को डिटेल पढ़ना होगा। पहला है आपका importance of vegetables and fruits, क्या है हमारी डाइट में, कैसे हम लोग अपने क्रॉपिंग सिस्टम को डाइवर्सिफाइड कर सकते हैं इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए, प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज को टारगेट करते हुए, ऑर्चर्ड का लोकेशन लेआउट कैसे होती है, ऑर्नामेंटल गार्डनिंग, किचन गार्डनिंग के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद प्लांटिंग सिस्टम कैसे होता है, training, pruning, intercropping, protection plant का कैसे करते हैं, tree, shrub, climber, annual, perennial plants क्या होते हैं, उन सबके एग्जाम्पल्स और डिफिनेशन बस। उसके बाद कैसे उनकी प्रोपेगेशन हो सकती है, किसी का सीड से होता है, किसी का आपका ट्यूबर से होता है, किसी का राइजोम से होता है, तो किसका किस माध्यम से उसकी प्रसारण हो सकती है, इसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस हमें पढ़ना है फ्रूट्स में, कुछ fruits mango, papaya, banana, guava, citrus और ग्रेप्स। वेजिटेबल में lettuce, radish, carrot, potato, onion, cauliflower, brinjal, tomato, spinach and आपका कैबेज। उसके बाद फ्लावर्स में ग्लैडोलस, काना, क्राइजेंथेमम, रोज और मेरीगोल्ड। इसके अलावा principle and methods of fruit and vegetable processing, preservation, जिसमें हमें पढ़ना होगा कि किस तरह से जाम, जेली, केचप, चिप्स और उनकी बनाया जाता है, कैसे उनको पैकेजिंग किया जाता है, ये तमाम चीजें जो है बच्चों आपकी सिलेबस से रिलेटेड जानकारी थी। अब इसकी preparation कहाँ होती है, कैसे होगी, इन सभी के लिए जो है आपका पांच सितंबर से जो आप लोग की लाइव क्लासेस शुरू हो रही है सीयूईटी के 2024 को टारगेट करते हुए फॉर डिफरेंट डोमेन सब्जेक्ट्स, और वो आपको कहां मिलेगा, तो Basic Siksha ऐप पे मिलेगा, जिसकी लिंक आपको नीचे दिया हुआ है। और उसके साथ साथ आपको इन बैच में आपको फेज वन का जो ये वरदान बैच है, इसमें आपको क्या क्या चीजें मिलने वाली है। तो सबसे पहले आपको ये जो बैच है हमारा वो हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज के लिए अलग अलग बोथ लैंग्वेज के लिए है। और इसमें आपको बेसिकली क्या मिलेगा, आपको लाइव डिटेल्ड थ्योरी क्लासेस मिलेंगे, जिसमें थ्योरी क्लासेस आपकी रेगुलर आपको लाइव मिलेगा। उसके साथ साथ आपके जो टीचर्स पढ़ाते हैं उसके क्लास के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे। इतना ही नहीं, आपका जो chapter wise NTA based test होगा, जो कि आपके अलग अलग, जैसे जो चैप्टर कंप्लीट हो रहे हैं उसके chapter wise NTA based test होंगे। इतना ही नहीं, वीकली बेस्ड टेस्ट भी होगा, जो एक बार जब पूरा एक हफ्ते में आपने क्या पढ़ा वो एनटीए पैटर्न पे आपके वीकली टेस्ट कराए जाएंगे। और इन सभी के अलावा आपको जो पीवाईक्यू का जो आपका सेक्शन है 2023 का, उसका जो है पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का आपको वीडियो सॉल्यूशन प्रोवाइड किए जाएंगे। और इसके अलावा हर चैप्टर से इंपॉर्टेंट संभावित प्रश्नों का जो बुकलेट, जिससे अधिकतर 70 से 80 परसेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो बुकलेट आपको प्रोवाइड किया जाएगा। बाइलिंगुअल दोनों ही लैंग्वेजेस में, हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको जो है ये बुकलेट प्रोवाइड किया जाएगा।
इन सभी के अलावा जिस चीज के लिए सबसे ज्यादा बच्चे परेशान होते हैं कि फॉर्म फिलिंग की गाइडेंस, काउंसलिंग की सर्विसेज, तो ये सारी सर्विसेज जो हम लोग स्टूडेंट्स को जो है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करेंगे इस बैच में जो लोग इनरोल्ड रहेंगे, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन थी आपकी। अब इस बैच को आप जुड़ कैसे सकते हो, नीचे ऐप डाउनलोड करोगे, वहां पे आपको जो है यहाँ वरदान बैच दिखेगा, वहां पे बस आपको कूपन कोड वरदान यूज करके जो है आपको 500 का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन ये ऑफर जो है आपको सिर्फ 5 सितंबर तक वैलिड है, तो इस चीज को आपको जो है जानना पड़ेगा। तो ये छोटी सी जानकारी थी। अब हम लोगों के साथ वरदान बैच 2022 के लिए जब हम लोगों ने शुरू किया था, 2023 के लिए, उसमें उसमें काफी बच्चे जो है इनरोल हुए थे और उनमें से काफी बच्चे जो है अलग अलग university, JNU, BHU, DU, Allahabad university जैसे कॉलेजेस में सेलेक्ट होने में सफल रहे हैं। ये हमारे कुछ बच्चे हैं, जैसे आप देखोगे यहाँ शंकर राउत, इनको BHU BSc honours AG main campus मिला था। इसी तरीके से यहाँ रिया कुमारी को मेन कैंपस मैथमेटिक्स मिला था। इसी तरीके से साहिल गुप्ता है हमारे यहाँ पे एक स्टूडेंट है, इनको जो है बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर यहाँ इनको अलॉट हुआ था मेन कैंपस में। तो ये सब कुछ हमारे सिलेक्शंस हैं जो बच्चे बीएससी एग्रीकल्चर की तैयारी जो है वरदान बैच से 2023 में करके अभी जो है एक ये प्रतिष्ठित कृषि विश्वविद्यालय में जो है जाने में सफल रहे। यदि आप भी चाहते हो कि आपका सपना इन लोगों की तरह साकार हो और आप भी अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में एक प्रतिष्ठित कॉलेज में बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए जा पाओ, तो जरूर से इस बैच को आपको ज्वाइन कर लेनी चाहिए। इस बैच की लाइव क्लासेस आपकी 5 सितंबर से शुरू हो रहे हैं। इन सभी के अलावा आपको इस बैच पे जैसे ही आप ऐप को नीचे दिए हुए लिंक से डाउनलोड करोगे, आपको पूरी CUET का PYQ जो है ई बुक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहां पे अवेलेबल कराया गया है। जैसे आप देखोगे यहाँ पे एग्रीकल्चर के लिए, हिस्ट्री के लिए, जनरल टेस्ट, अकाउंटेंसी, इस तरह से हमने सारे अलग अलग सब्जेक्ट्स के लिए जो है ऑलरेडी PYQs जो आपके फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप पे दिया हुआ है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, नीचे दी गई लिंक से आपको ऐप डाउनलोड करना है, फिर आप समझ पाओगे कि किस तरह की जो है बुकलेट हम लोगों ने कैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का डिजाइन किया है। ये आपके लिए मेरुदंड होगा, जो मेनली किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स का अगर कोई बच्चा तैयारी करता है तो उसका जो मेन थीम होता है वो उस कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं, जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट नीचे दिए गए लिंक से Basic Siksha ऐप डाउनलोड करने पे मिलेगा। उसके अलावा जो है आप लोगों को अगर कोई भी क्वेरीज रहता है ऐप से रिलेटेड या फिर कोर्स से रिलेटेड, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, किसी भी तरह का किसी भी सब्जेक्ट से क्वेरीज है तो आप जो है इस व्हाट्सएप सपोर्ट सिस्टम का लाभ ले सकते हो। इसमें बस करना क्या है, आपको अपने नाम लिखना है, आप किस कोर्स के लिए इंटरेस्टेड हो, किस कोर्स की तैयारी करना चाहते हो, उसको लिखकर हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे आप मैसेज करोगे तो हमारी जो टेक्निकल टीम है, जो आपको सपोर्ट काउंसलिंग टीम है, वो आपसे बातें करेंगे और आपकी समस्या को सॉल्व करेगी। ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी बच्चों एग्रीकल्चर डोमेन के सिलेबस को रिलेटेड और आपका CUET 2024 की प्रिपरेशन कैसे कहां से करनी चाहिए इससे रिलेटेड। इसी तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स और जानकारी के साथ हम लोग मिलते रहेंगे आगामी वीडियोज में। तब तक के लिए धन्यवाद।